अधालत इसको दे दी घर चली गई घर जा करके तो ये आज अधालत इसके कार से नहीं बठी होती ये अधालत बठी हुए सोल जिराजमान है तो लोग कुछ लोग सोचते हैं ले कि इतना बड़ा सुरूप प्रोगी का कैसे लगा दिया मैंने कल भी बखलाया था छोटे छोटे सुरूप में पता नहीं लग जाता बैठे हुए कोई इतने से बैठे हुए पता नहीं को बैठे हुए पूरा फरुक को दर्शनी देख लगा दो मैं चाहती हुए मेरे कृफजी को मेरे गृदेव को सारा संसाथ दान ले इसलिए नहीं कि मुझे धिन्डोरा कि इतना है कि मेरे गृदेव हैं इसलिए कि जो करपाएं गृदेव की प्रफजी की थाजारा लोगा पर ही वो बेचारे नादायो जिनको अभी तक कुछ नहीं मिल रहा जो भटक रहे हैं जो गली गली में गृदेव कोई गृद इख्षा लेओ सरग जाओ यह मर्क को समय रुपईया देओ जो दिम्या भर के मतों में घुम रहे हैं जिनको बिचारें को होश नहीं रहे हैं जिनको अभी तक नहीं मिल पा रहा है उनको पता लग जाएं कि श्री आंद कंद प्रफजी कौन है और क्या है कि अगर इसलिए ये बड़ा स्वरोप अर्जेंट परसों टेलिफून में रखल किया था कल ये बच्चा दिली ने नलेंद्र चौधरी प्रफजी का अनम इश्ट बालक है ये सेवा मैंने इसी को दे रखी है ये स्वरोप किसी के पास नहीं है इस तरह का बना हुआ बिल्कुल औरिग्नल स्वरोप है जब तक विग्रे सामने नहीं आएगा तो लोगों को इस तरह की धायना इस तरह की दर्शन होने में थोड़ा सब हो जाता है इसलिए विग्रेह का पूर होना तरह मार्शक कम से कम से कुड़े प्रहम ने दिली से इसके द्वारा बनवाए और परसे फोन किया कर तो यह बना के और आज सुबह ही जब मैंने इसको देखा सुबह है तो कर शां को ही आगा यह बड़ा करके फटा फट नू तो यार करके और यह स्वरूप लेकर पहुंचके मैं तो देखती लेगी मैंने का वाँ कोई हार्दी की इच्छा थी कि श्री प्रवजी बड़ी से बड़ा करके यह दिराजना होंगे यह स्वरूप यह फोटो मत समझना कोई चित्र मत समझना इस चित्र की महुना बरिभारी है जो अपने घर में के अब इसको फोटो समझ करके लगाते हैं क्रपा तो अंपर भी होती है किन तो नहीं जो इनको सोल प्रवजी समझ करके लगाते हैं उन पर तो ऐसी ऐसी क्रपा होती है कि लगता है कि श्री प्रवजी का हाथ स्वरूप में से निकला लगता है कि श्रोड प्रवजी के निकलने शुरू हो गए अभी अभी की ताजी देशना बताओं प्रवजी के दो बच्चे और बच्ची यां बठे गये अभी मुझे अंदर बता रहे चेंगे बात बोले वह बच्चा ना बठा हुआ इतना सा बिमार हो गया हालत ख़राव हुई पोट इस्टिया बढ़ गया और पीलिया जैसा है लिए हालत ख़राव हुई ड़कर को दि दिखाने के बात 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 बने कहा इसको तो दिल्ली ले जाओ हमारे बश्की बात नहीं ऐसा रोग कभी हमने देखा सुनाई है यह लोग चिल्टित हो गया है उनके धर में प्रवजी का स्वरूप निराजमान हुई यह बात सुनाने के लिए ही मैंने सुरुख मंगाया है ताके तुने भी अनुभूतिया होने ही लग जाए शी पुर्जी का सुरूर हाला के नाम नहीं लोंगी नावी बिना नाम के बताउंगी कुर्टे में देखो आगया मसीह मेरा बीच में ऐसे गुद्देश की याद आया थी क्या करो बोलती प्रवजी के लिए प्रवजी महाराजी की तरफ कर देते हैं महाराजी को बोलने तो प्रवजी की तरफ कर देते हैं यह ऐसान का शक्रे चलता है, कि मैं यह भी समझे नहीं आता है, क्या करती है, तो बस सरूप का कमाल बता रही थी, यह सरूप अभी को जिन का में, मैं पिछले रायफूर का प्रोग्राम करके आई, जहां एक बच्चा, अभी मैं प्रभी के चर्मों में आया, उसका नाम शंग हो है, बिजनिसमेन है, करोडा पती है, उसको बिख्चा सब शंची देजी थी, नाम बता दिया, सरूप हमारे पास नहीं थे प्रभी के, मैंने का भाई, वो मैं इसे चलना है माता जी मुझे सरूप तो देजो, मैंने का अभी है नहीं हम बरवाएंगे तो तुह दे देगा, उसने सोरूप नहीं कहा, उसने कहा फोटो देजो, ये शब्द कहा, हमें छोडने के लिए रायपुर इस स्टेशन पर सभी लगा हुए थे, काफी भी हो भी थी, वो नहीं रख्चा था, उसको मैंने अपने मारा जी ये साथ रखती हूं जो, ये डर्वा में रखती हूं, तोक्री में रखती हूं, जैसे हमारे मारा जी अपने प्रभी के रख हैं, हम अपने प्यारे को रखते हैं, वो अपने प्यारे को रखते हैं, तोलो साथ ये हैं, मोरे मारा जी मेरे साथ दलिया में एक टोक्री ची बनाई है, इसमें अपनी छोटी सी एकर ट्रंकी है मारा जी की, उसमें अपना सुंदर सजा के अपने मारा जी को रखती हूं, त वो तोकरी इस्टेशन पर चलते हैं उसलिये पकड़ लिए उसलिये पकड़ लिए उसके ले लिए कि मेंजी लाओ मेरे को देदो मैं लेके लिए ना टोकरी जोनी से लिए उसकी आख्यें बंद होगी आख्यें बंद ही और आख्यें बंद मही वो यह इस्टिती उसकी बंगी तलके जब जब होना लगी और टोकरी भी पकड़े जुए और उसका ध्यान लग जया दियान लग जा तो मैंने सोचा ये तो अब मेरे माराजी को गेर है लिए लिए डाल लागे गई मैंने चीना चाहा कि मुझे इस एक रहा रहा है कर दो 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 जाननी का ये अगम है तो मैंने चावरी तो तू ये तो ये तो बंद होशी नहीं था पना उसकी आख्ये बंद अब पक्तर की तरह यूँ खड़ा विल्कुल लग जीए तो भी तो बने के का रही तो मैंने चाहा नहीं तू लेकिन डिखते ज़़ाण पठाग से मिरे इंपर गिर पड़ा ज़्वार का उससे अट्चा-कठा तो जब गिर पड़ा हो तो मैंने का बही अब इदर तो ये और ये ज्यान में हो गया, और पहली बार इसका ज्यान लगा उसमें, तो मैं चक्करल पड़ी, मैंने का अप्चा करूँ, ज्यान लगना तो बहुत भाद्गी की बादा है, मैं उसके से माराजी की करपा ही, लेकिन अब इसको उठाओं तो कैसे करूं, क्या करूं, मैं ये ज्यान में बाता है, मेरा तरह उसकी आक सा आसू आने लगी उसमें, आसू आते हैं तो कहता है, मैंने का ये क्या देख रहा है तो, मेरे को भी आनंग आता है, सुनने नदर चुट्चा पूछती हूं उससे, जिसका द्यान लगता है, मैं इसकी पिछे पढ़ जाती हूँ, मैंने क्या दिखाई दे रहा है तेरे को ये तो बता दे मरे को, कहता है, माधा जी, ओ प्रभु जी, प्रभु जी, प्रभु जी, प्रभु जी, कहता है, बड़ जुस्सा हो रहा है, प्रभु जी, मैं क्या हुआ, तेरे ने तो कोई ऐसे काम क्या कर दिया वाई, कहता है, प तो कि अच्छे आपको कहा था या, यह अच्छे या का मतले को सी ना, खोला मैं एक देन जा है सबस्क्रादी लुक करें दोगाईवाजा dessasएं क्या संधार है कि मैं फोटो नहीं हूं, मैं फोटो, यह स्वरुक ऐसे ही नहीं लगा दिया, जो लोग भी नहीं समझ पारे, वो भूल कर रहे हैं भारी, जो प्रजी को नहीं समझ पारे, क्यों लिए, कि यह क्यों नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन फिर मैं सोचती हूं कोई संसकार इनका आगे आ रहा है बीच में, कोई संसकार बीच में आ रहा है जिसके कायन प्रभजी के चाणों में आगे निवढ़ पारे, और कंजर ऐसे होते हैं जो यू आयर यू यू करपावनी सुभी तो मेरा केड़े का उप्राई है ये फोटो नहीं है ये चित्र नहीं है अभी दो दिन पहले मैं तुम्हें बताया था कि मद्रास की रानी पदपावनी प्रभजी के सुरुप को लेकर के आदी गुरुशंक राचार जी के पास गई और कहने लगी महराज ये कौन है ये बताओ मैं चैलेंज करती हूँ तुम्हे इस बात के लिए कोई जी महत्मा संसार के अंदर अगर तुम्हें मिलता है तुम प्रभजी का नाम लेकर के इससे बेधर के करके पुछो निदभर के पुछो कि ये प्रभजी कौन है हमारा एक प्रभजी का है सच्च महत्मा की पहचान बताओं न तुम्हें सच्च महत्मा कहते हैं जिसको आख हो आख माने ये आख नी ये तो तुम्हे भी है और मुझे भी हो सब को अरद हो इन सच तुम मुझे देख रहे न तुम्हें देख रही ये आख नी कौन की आख वो आख जिस आख के बारा इन आखों को बंड करने पर भी दिखाई देता हो वो आख वो आख जिस आख से अरजिन ने भग्वान स्वी किष्ण के विराज से उपका दर्शन की बैज आए ने बल क्या माँ परिए वो आख जिसके लिए उबहर सुनके वो तुम लो कौन की आख जिसके लिए ने भग्वों जे शाम का दर्शन किया करे ने भग्वों जे हरी मान का सुम्रिम की आख से है आख वो कौन की आख है जिस आख से मीरा ने स्री किष्ण को देखा जिस आख से धूले भग्वान जिश्ण को देखा जिस आख से राम यती ने स्री किष्ण को देखा और जिस आख से अर्जुन का तो कितना बड़ा प्रमान है जिस आख से धृत राष्ट के पास कौन देखा था था संजे ने कहां से देखा कहां का देखा हाल कुरुक शेष्ण का हाल देख करके ये पूरी गीता का वानन कर दिया धृत राष्ठ रवाच दृतराष्ठ हुआच रवाच संजे ने वजाच संदे सारी कहानी देख करके बता रहा था ज्यों वो आख, वो नजर, जब तक वो नजर नहीं मिलती, तब तक शी राम नहीं मिलेंगे शी राम के दर्शन नहीं होंगे, शी किष्ण के दर्शन नहीं होंगे भगवान सिर्व के दर्शन नहीं होंगे, भगवती मा के दर्शन नहीं होंगे चाहे भलेगी सामने नहोती आजाओ, सामने राम आजाओ, सामने स्रीकिष्णा आजाओ, लेकिन क्या करें, दिखाई, देता हैं नहीं, उसका अतारन यही है, कि अभी तक आख नहीं मिली, तो इसलिए इस दर्बार में वो आँख मिल जाती है, मैं सही कह दीए इस बाद को, मैं जना, आख मेरे आश वो आख तुम, खास ये आख है, रोशनी के लिए, वकड़ी बैटे, वो दुनिया की चाहत लिए, छोड़ना पर ताज़गे, उस आख के लिए, बोलिये सद्गरदे, वो आख इस तर्बार में मिल गी, तो मैं क्या करी दी, बोले क्या करी दी, वो आख, उस मच्चे को मिली, जिससे उसमें तहचाना, कि प्रभजी ने कहा, कि फोटो, फोटो नहीं हो, देख में को हूँ, प्रभजी में माराग जी ने दल्या ये वेता, दल्या से माराग जी ने आख देगी, बंड में से, आख देने के बार, इसको प्रभजी के दर्शन होने सुदू होई, कि अगर कुल संसार के अंदर महत्मा है, तुम जा करके पूछो, उसको आख है, तो प्रभजी के लिए क्या कहेगा, मुझे आख करके बता दो, अगर उसको आख है, तो प्रभजी की स्कुती करेगा, अरे वो तो वोई है, अरे वो तो वोई है, वो तो वोई है, वो तो वोई है, और यदि आख नहीं है, तो क्या कहते हैंगा, मैं बताओ पहले से बतादी दिने, वो यह कहते हैं, हाँ नाम सुना है उनका, क्या कहते है नाम सिना है उनका हासित दुख़ा का नाम सिना है बस इतना करते इससे ज़ाए उनको आथी नहीं विचारों को कहां से बता है तो इसलिए जब तक आख नहीं लोगे तुम लोगी तब तक तुम्हे राम नहीं मिलेंगी शी किश महीं लेंगे और गुर्दे भी नहीं मिलेंगे तो इसलिए हम घर घर में शी तरजी के सित्रों की सुरुकों की साबना करें इसमी साबना करें ताके तुम्हें आख मिल जाए बिचारों के पास आख मिलेंगे क्या करों के वर वो आख देने के लिए तुम्हारे घर में प्रवजी को व्लाज मान करती है इसलिए अभी जी बात है मैं पुरुक्षेट में थी एक महत्मा है ते रहसी वे विचारा आप महत्मा 25 साल से महत्मा बन गया है ख्षत्मी है आज कल दस बारों लोगों को कुरुक्षेट राशन में छोड़के आई है उन्में वो बुड़ा आदमी है लेकिन बुड़ा ऐसा नहीं है कि उटन बैठ नहीं सकता अच्छा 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 जमान जैसा लगता है वो कहीं किसी गुरु से नाम ले रखा उसने हमारे यहाँ एक व्यक्ति आया उसको छोड़ गया वो रख्ति को से भाग जा किन्तों वो महत्मा अमारे यहाँ रुग जा कहता मैं तो यहीं रहूंगा मुझे तो आनंदा रहा एक दिन मैं ऐसे परिचेश दे रही थी उसको यह हमारे प्रफजी हैं यह हमारे गुर्देव हैं यह बता रही जी उसको बताना कि माता उसने उपके शासी वरत्ती से मेरे से सुना हाँ हाँ माता जी मैंने नाम ले रखा मेरे गुरु भी हैं यह रहाज तरे की बात करी मैं जानत में हुए पैसे कैसे गुरु किसके होते सारी जिंदगी होगी मेरे को गुरू हमें मात्मां हमें देखते हुए जैसे तुम लोग ना संसारवालों को जानते हो ना इसी तरह हम हमने मात्मा मोट देखे सब्सक्राइगे तो मैं क्या सब कह रही थी क्या बास कह रही हुँ क्या कह रही थी है रुख गया आश्रम में पता नहीं कहा पहुंग जाते गोलो संटे हमारा लक्ष dalla प्राज़ाण देना बहुत संदे नियान है तो आप तुम्हें बात समझेने का है यह समझेत बात कर दियुक्षे हुआ लो packaged90 तो ओन्हें टॊ जा एक दिन आर्थी करने के बाद कि अमात्मा सामने बैठ जाओ, और पाष्च करने जमार में बहर चली गई, उन सब को कह दिया कि पाष्च करने लगो, पाष्च कोन सा? तिमें किसी को अब ही तक याद नहीं हुआ, पदा नहीं याद हुआ कि नहीं, पाष्च जरूर याद करो तो, यह प्रवजी के आदे इ प्रवजी राम लाल सुख वाशी, ठगते मन मंदीर के वाशी, जर्शन करते सते नम ठासी, तरन बयाद दे अजिनाशी, योग से ब्यदल करता ताशा, पुर्ण करता भास्तन जी, यादी नहीं हुआ भी तो, सब याद करें इस बाट को, और ग्याना पाष्च उन्हें, ग्यारा शाम को हर वस्ती को अपने घर में करना चाहिए, कुछ ना करें तो इतना तो करो, आज कर अपने सब ब्यदल पाष्च तरा रारकें, पूरा भास्तने सब को पाष्च बाद इनको 51 पाठ मैंने बुल ले हुए है, 51 पाठ सुभे गरो, 51 शाम को करो, मैं अब ये धर्माद में चाहिए, एक लग्जी को उसकी शादी वह इनी रहती बस इस होगी, तंध थम चाहबाद को इस आउलों से, मेरे पास आया, मैंने का पाठ कर, पास रहता हूं तेरे, पास रहता हूं तेरे, सबा मेरे, तो नहीं देख पाए, तो मैं क्या करूं, जिन्दगी देने वाले में सब कुछ दिया, अर आदमी भूल जाए, तो मैं क्या करूं, तेरे पास आया हूं, बताओ को लोनी वालो, क्या बताओ तुम्हें, इतनी दूर दूर से लोग आए गठे, लेकिन इस को लोनी वाले जगते नहीं हैं, जान के में इस को लोनी में प्रोग्राम देती हूं, कि तुम लोग आजाओ, तुम्हें दूर ना जाना पड़े, फिर भी आए हा, क्या बात है, बोलो साचे, लोगों की भी आजें को बुल लगा सब दराए, बोलो साचे, ये भी आगया है, ये भी इसी को लोनी के आजपा ये भी आ गया है भूल चुपके, तो मेरा तेरे काई प्राइब क्या कहती है, बात बता दो मेरे को, वो महत्मा सामने बठा हुआ था, एक जिल इसमे क्या देखा, वो प्रभुजी की तरफ देखने लगा, बस खाली हूँ इस वरूप की तरफ, तुम भी देख लो मैं तुम् तुम इधर देख लोगा, ने कि दो मैं बढ़े को, मुझे मदको इधर देखो इस वरूप इसी के को लिगाना तुमालिय हूँ वो महत्मा प्रभुजी की तरफ भी हूँ देखता रहा, देखते ही देखते ही 2 मिन कें अ अंदर क्या हूआ कंपण होगए उसके अंदर, शर कर दो जांतें निकले इतने बड़ा स्वरूप है ऐसे कुरुक शेत्र में भी। प्रभजी हमने पूण प्रतिश्ठा कर निंदर पूल जागरित कर लिया उग। अपने मारा जी जा比्स कर लिएं आपाए अपने मारा जी दर्शन कर लो इनी से दर्शन करते ही ज्यान लगना सुरू हो जाता है, क्यों? तुम लोग इतने दिले से लिए लटी ट्यून लगने किया है, क्या मखरों? जागरित नहीं की है अभी, तेरा साही तुझे जान सके तो जान तो हमने अपने प्रभजी महाराजी को जागरित कर रखा है, तो उसने प्रभजी के दर्शन करने शुरू किये और दर्शन करते करते, और क्या देखता है, तीन लाइट थोरी दर कि महारा गन्टा पर बैठा रहा होगा होगा हो, घंटे के बाद जब और ऐखाने उसकी तो आंग खुले के बाद एसा मागने के बाद प्रूर मैं कहां बैठा था, भार एसा दा सान नामकुमारी नानका चरी रहे दिन रा को रहे साचे आपची जाए ना भाई सब तुम आज़ी और बुक्यों मुझे लगता है खाते मियों है बिलकुल मेरे साचे आज़ी जाए बोलते ही नहीं हो आज़ी हो सबके सब मेरे सब्गुर्जे महाप रहूँ जो दिराएं, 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 जो दिर कि विए उ हैं भे खुण करो कर दो तो मैं बात कहरी थी उस महातमा को तीन लैट दिखाई दिए एक लाइट दो लाइट तीन लाइट अगस खाला उसके सामने और तीन लाइट से वो इसको भोशनी रहा कि मैं को उं क्या हूं का आज तक उसको कहीं दक्ष्ण नहीं हुआ था, करिकरपा नहीं हुई थी, कोई लाइट का भी नहीं दिखाई दी थी, किन्तु एक बात कर रखी थी उसने. उसने क्या कर रखा है? किसी गुरु से नहीं ने रखा कोई बात नी. उस मंत्र का वो जाप बहुत करता है. उस मंत्र का जाप करने के बाद उसको प्रफजी की शरण में आना पड़ा क्योंकि शास्र का नियम है पश्चांत पुन्यों ने लबते सिध्धेले सहे संगतिम कि कोई सिध्ध पुरुष तभी मिलेगा कब जब पुन्यों का खजाना इकथा हो जागा कि पुन्य काई से उटें जबते हैं जान करने से भजन करने से मंत्र का जावात है बहुत चंचन होड़ा है तू बोले सांचे क्या कहाना ने जान करने से पश्चांत पुन्यों ही अटे है शी देन साचन दथी इस दर्वार में आएदा तब कब आएदा जब हुन्यों की तोकरी साथ में होगी तो आएदा लोई तो में अंटी विस ने से चाइच के अंदर ये पक्की बादें कि कानन है कानन तो काशिन से पाशास्तर कानन है क्या कानन है पश्चात पुन्यों रहते हैं सिद्धेन सा संगति किसी सिद्ध के दर्शन ओटोमेटिक होंगे क्योंकि तुमने किया है अच्छा कई कई आ भी जाते हैं कोई आकर कि यह कहीं चले आते हीं चले कि इतना ही पाते हो दर्शन तो ओगे इकना तो कम नहीं है अच्छात पुन्यों रहते हैं सिद्धेन सा संगतिक्स फेलन की संगति मिलेगी फिर क्या होगाद है तो तो सुद्धत से क्रपया फिर वो सोचना शुरू करेंगे उसके बारे में कौन गुर्देव प्रभजी सोचना शुरू करेंगे सिद्ध्ध लोग सोचना शुरू करते हैं तो सिद्ध्यों के महा सिद्ध है वो अपने मन में सोचेंगे फलाना बच्चा हमारे पास आया, इसकी तरफ हमें देखना है, इसके पुन्य बढाने हैं, अगर कमी है तो उसके पुन्य बढाएंगे, किसी तरह उपाय कर देंगे, कोई ना कोई, उसको पता नहीं रगेगा, और कोई ना कोई उपाय बना तो वो मंदिर में जाना शुरू करते, एक आज देवी आई मेरे पास, मैं तो भुल की कौन सी थी हुआ? उसने आकर मुझे कहा, कहते है माताजी मेरा पती आया नी करता आपके पास? एक दिन आया था आपने कहा कि अब तू प्रभजी के दर्शन करने अब तू मंदिर में मतल लगा हो मंदिर में ही दर्शन कराने सुन कर दिया उसको प्रफजी ने यहां उसकी पत्नियाई एक बार हो आया आने के बाद उसने हमारे साथ बहस की और बहस करने के बाद अब वो किसी मंदिर में जाने लगा तो प्रफजी ने क्या काम किया अब उससे किसी मंदिर में लगा जाता रहे, आता रहे, आता रहे, आता रहे, आता रहे, आता रहे, उन्में बढ़ा, उन्में बढ़ा, उन्में बढ़ाने शुरू कर दिया, क्योंकि मंदिर में जाता है, तो उसने अपने मुझ से ये अपनी पत्त नीचे बात कही, बोले, एक बात तो है, बोले, माता जी से तो मैं बहुत करने गया था, बहुत करी थी, और मैं तो दर्शन करने जाया नहीं करता था मंदिर में, इतनी तो होग जा मेरे को, कि मैं मंदिर में रोज दर्शन करने जाता है, जाये अपने पास मी बुला है अपनी ने, लेकिन वहां की प्रेना कर दी, कि तो मंदिर में जा मंदिन में रगड़ा ही चर एक और वकील साहब हमारे पास आपते हैं मां आगने में को कहने लगे माता जी कोई कृपा करो मैंने क्या कृपा करें भाई तरे उपर तो पता लगा मुझे बार कॉंसिल के चेर्मेन रहे हैं का एड़ोकेट मां बाठक जी वो कहने लगे कि माता जी यह बड़े पुन्य आत्मा है शर्मा जी वकील है और ये चार बजे प्रात्यकाल अपना घर छोड़ देते हैं नहां दो के उच्छा लगाने के लिए मंदिर में जाते हैं मैंने का अभी यही करना है तुम्हें अभी करता रो जब पुन्य बढ़ जागा तब अपने आ पुन्यों के ही प्रभाव से रामयन का पाठ करें मंदिरों में जाएं या दान करें या पुन्य करें या बजन करें या सत्संग करें परोबकार करें कुछ भी करें किसी के माध्यम से शुब करम करते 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 क्योंके नियम है ना देखो पास तरह के प्राणी होते हैं इस अधुक भी अपनी कटे अपनी आप चाट लेना हम कोड़ सी शेनी में हैं वह कल को बताओगी आज में बोले साधे आज को मैंने केवाल इतनी बात बताई दुमें कि इस स्वरूप की बड़ी भारी महिमा है तुम मेरी बात मान के देख लो इनके दर्शन करना शुरू कर दो इनकी याद करना शुरू कर दो भड़े ही तुम अपने घर में जा करके जै प्रभजी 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 जै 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 प्रभजी प्र पामी होते हैं, क्रोधी होते हैं, लोधी होते हैं, मोभी होते हैं और वो असब्ते भाषन करते हैं, को बुद्धी वारे होते हैं, यह क्या है? है ना? उनके लक्षन यह हुआ करते हैं, इनको क्या कहते हैं पपिंदी इमार्ग के भाषा में? मूरह अवस्था के प्राणी. ये रिख्षी का बुरई बुरई सोचते हैं कभी किसी के प्रती सद्भायव नहीं रख सकते सुद्ध बुद्धी नहीं होती कुमार्द गामी होते है पाप करते रहते है उननी इनके पास बिलकुल नहीं रुआ करता किन्तु इनका रजोगुन और सतोगुन बिल्कुल दबा होता है इनके अंदर रहता तो है किन्तु उसकी मात्रा बिल्कुल गौर होती है हमारे गुर्देव जी की बाशाए नंबर दो नंबर दो होते कौन? क्षित पवस्था के प्राणी खित तवस्था के पाणी कोंते होते हैं? वो होते हैं रजोगुनी रजोगुनी की मात्रा उनके अंदर होती है कैसे सुभा होता है उनका? यावत जीवेश, सुखम जीवेश, रेनम पृत्वाद, ध्रतम पीवेश, भैस्वी भूतस्य देहस्य पुन्रा दम्नमकुते उनके सुभाव कैसा होता है? चुनो अपने मन से अपने आप ढूंदेना कि मैं मेरा चेरा किस तरह का है क्योंकि कहा है, फेस इस दा इंडेक्स अफ मैंड, है ना? शीशा अपने सामने रखो और अपने खुदे का चेरा सुम सब को ग्यान होता है, मैं कितने पाणी में हो, क्योंसा मेरा चेरा है? तो यह ढूंड ले ना, तो लंबर दो के प्राणी कोंचे होती है, रजोगुरु, इनके सुझाओं कैसा होता है, रजोगुरु विप्पी, यावत जीवे सुखम जीवे, जब तक जीओ, सुख पूर्वक जीओ, रणम गृत्वा, घृतम पिवेद, करजा करो, और गी पियो, भस्मी भूत अश्य दे अश्य, पुन्रागम नम कुझे, अरे, सब कहते हैं, मौत आएगी, मौत आएगी, कब आएगी, कब आएगी, देखा जाएगा, मौत आएगी, तो देखा जाएगा, अभी कौन सा आ रही है, अगला जला, किसने देखा है, वो क्या कहते हैं, अगला जला, किसने देखा है, उनकी ब्रत्ति, इस प्रकार की हुआ करती, अच्छा, अब उनके चेरे को देखो, चेरे में क्या होता है उनके, उनके पीछे, एक प्रकाश होता है, प्रकाश सब के पीछे होता है, तो मोगुनी के पीछे, काले रंका होता है, और रजोर गुनी के पीछे, कौन सा होता है, लाल रंका, वो लाल, जब भी ध्यान में बैठोगे, यह भी बताओंगे कैसे देखेगे ध्यान के द्वारा ही यह देख पाओगे, कौन सा व्यक्ति, किस शेनी का है यह तुम जब ध्यान में बैठना शुरू कर दोगे, या तो बाहर से ग्यान करोगे बाहर से कैसे देखोगे, बाहर का अर्थ तो मैंने ये बताया, तो लोग गुणी कुर्स रहा के होते हैं, क्रोधी होते हैं, कामी होते हैं, लोभी होते हैं, काम, क्रोध, लोग, मो, हुमद, मसर, इनके अंदर कुब भड़ा होता है, जैसा इस प्रकार का जिसके अंदर बाहर तो उसके लिए कहा गया है आकारि, इंगतिय, गत्य, चेष्टय, भाशन, इनचय, नेत्र, भट्र, विकार, इस्च, ग्यायति अंतर, गत्म, नहीं बाहर से अगर किसी को देखना है कि ये विकति कैसा है तो उसको हम कैसे देख पाएंगे उसको देखेंगे कि आकार से, उसका आकार कैसा है विकार से आकारी, इंगतई, उसके अंतर इशारे कैसी करता है वो बात कैसी करता है, वो चलता कैसी है आकारी, इंगतई, गत्या कैसे चलता है चेश्टया कैसी उसकी चेश्टया है, हरकते है भाशनियून है या कैसे बोलता है उसकी बोलचाल से, बातों से, चलने से, बैठने से बोलो भंदाओं वहरीं ये योग शीविल है तुम सब कैसे बैठे हो मुझे भी आलगासि आजाता है मेरा मन करता है मैं भी यूँ बैर जाऊ हूं Sophारी योग शीविल है ना तुम्हारे अंदर नहीं है तो बहर से देखोगे ऐसे देखोगे आकार से उसका कैसा बाहर से देख करके समझ लोगो है या उसके बात करने के धंसे या उसके देखने के धंसे या उसकी चेश्टाओं से या उसके बोलने से प्रवेश हो जाएगा और प्रवेश होने के बाद ही कहा है ना प्रवेश हो जान पाता है जो अपनी बाहर से बंद कर ले और अंदर से अंपर मुक्ताची और चलने का प्रयास करें इसको बाहर की दुनिया छूड़ जाएगी उसको अंदर की दुनिया शुरू हो जाएगी खेर यह दूसरा विष्य चल जाता है गिंन॥ मैं अपने विष्य पर आजाओ मेरा केने का verse यह है कि बाहर से तो हम किसी को देख करके जान सकते हैं किन्तु अंबर से अंतर मुक्ता जब तक नहीं होगी तब तक नहीं जान पाएंगी अंतर मुक्ता ध्यान के द्वारा आएगी और हम देखेंगे कि ये काला इसके पीछे लाइट है तो ये पमगुनी विक्ति है और इसके पीछे अगर लाल रन का प्रकाश है तो ये रजोगुनी विक्ति है इसको क्या कहेंगे योग भाषा में पदंदिली लिमाराजी की भाषा में इसको कहेंगे खिर्पवस्था के प्राणी मूढ़ा वस्था के प्राणी तमगुनी और खिर पवस्था के प्राणी नंबर दो रजोगुली है ना अब इन लोगों को भगवान पर विश्वास नहीं होता इनके रक्षन क्या है इन भगवान को नहीं मानते ये क्या कहते है रे कर जाकर और घीपियो भगवान तेने जरूर देखा होगा अगर इन से कोई कहने उन से तुम कहोगे ना चलो भाई ससंग हो रहा है महां चलते हैं तो क्या ज़रूर बगवान देखा है तो ही चला ज़रूर बगवान देखने के लिए हमें नहीं जरूरत है भुलो सांचे तो उनको क्या कहेंगे खिर पवस्था के प्राणी योग भाशा में पतंजिली महा र हम 최대 ड़ी तो कि यह नंबर दो हो गए नंबर तीन कौण से हो गए विकस्ughत अवस्था, मोळ अवस्था, शिफ्त अवस्था और नंबर तीन, विकस्षिप्त अवस्था के यह ऑनी ये दान करते हैं, पुन्य करते हैं, भजन में जाते हैं, सत्संग करते हैं, मंदिरों में जाते हैं, यज्य करते हैं, कुछ थोड़े बहुत वरत उपुआस भी कर लेते हैं इतवार का ब्रत कर लिया, एक आजशी का ब्रत कर लिया, गुरुवार का ब्रत कर लिया, संतोशी माता का ब्रत कर लिया, मंगलवार का ब्रत कर लिया, ये ब्रत भी करते रहती है मंदिरों में जाते रहते हैं घंटी बजा देते हैं चाहें भड़े ही मंदिर में जाकर के भगवान की मूर्ती को यह नहीं देखा कि आज शामसंदर किस स्वरुप में हैं आज कौन सा वेश है आज बासरी हाथ में है कि नहीं है आज भगवान ग्राम का कौन से बस रहे है धन तुक आपन वने जलदी से मारे। भगवान शंकर के मंदिर में जलबीसे से जल फिलोकटा चरहाए। इसा घंटी जी बढ़ाई और भाग लिए। यह नहीं पता भगवान के कुछ कहा भी कि नहीं कुछ देखा भी नहीं। बढ़ने के नहीं। उनकी ओंको देखा कि नहीं। मांसुरी यहाथ में है कि नहीं कुछ नहीं कोई मतलब नहीं बस गए ज़र्दी गए तो गए तो something is better than nothing अकारणाथ कारणामशे है नह करने से कुछ करना अच्छा है तुम लोग देखते हो गोना ये बात आम रूप से बात है नहीं सब्सक्राणाथ को अच्छा नहीं लगता है कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगना जो जो से बोलो बोलो सांचे तो मैं बात क्या करें थी अपने विशे पर आजाओ नम्मर ती इसरे व्यक्ति वो है जो विशित अवस्ता के हैं और केवल दान करते हैं पुन्य करते हैं रामायन परते हैं भाग्वत पर्ते हैं और उपनी शचफप परते हैं अच्छे अच्छे काम शूब करम एं अपने को नगाने की चेष्टा करते हैं alligator में इट उर्म करके उतारी हो बोड़ निशा का माराजी की याद आती है, और वीजों साल मेरे माराजी के चायन कम्लों में ब्यतित हुए, इतनी सी उम्र से आकर के गुरु चर्नों का साया भी दिन जैना सी 2400 गंटे मिला तो मुझे एक एक बात उनकी यादा आती है एक बार हमारे माराजी एक हर्याना गाउं में चले गए तो हर्याना में गए तो गाउं में गए गाउं का प्रचार था वहां माराजी ने भाशन देना शुरू किया माराजी क्या बोलने शुरू में बड़ा गूर्ड विशलिया उस दिन माराजी ने पता नहीं हो सिद्ध लोग हैं कहां रहते हैं कब रहते हैं क्या कहते हैं इसको हर व्यक्ति तो नहीं पहचान सकता किन्तु माराजी ने बोलना शुरू किया इंड्रियों से परे मन है, मन से परे बुद्धी से परे कोई बिर्ला जाने संत इतना गुड विशे लेकर मारजी बैठ गए एक संत्राम नाम की व्यक्ति थे, उन्होंने माराध्जी को बलाया था, और एक व्यक्ति, बुड़े से थे, जो सबसे पीछे बैठे थे, वो खड़े हो गए, उनकी समझ में नहीं आया, तो उसने खड़े हो करके बोला, अरे संत्राम, के आँ भाई के कहा है, उदर की भाशन हाँ भाई के कहा है, तो कि के कहूं, इस इंदरानी में तो बठा दे, माराध्जी हंसरे लगे, माराध्जी केते हैं, हाँ भाई मैं बैर जाता हूं, तो वो कहता है, हाँ तुम तो मैं ठाई चुक्खा लाजे, तो बड़ी प्रेम की भाशा में महां बोला, किन्तु बड़ बूर विश्य हमारे गुर्देव जी का होता था और बड़े सरल रूप में समझाया करते किन्तु उसी मक्खन को मैं प्रयास रहत हूँ किसी प्रतार से अपने गुर्देव जी की वानी को मैं तुम्हें सरलता पूरवक यूँ खोल खोल करके समझा दूँ और उनकी माला को ऐसे एक एक फूल करके तुम्हें ऐसे दूँ ताके मेरे गुर्देव जी की वानी को तुम समझ सको और उसको अंदर बठा सको केवल मेरा एक ही लक्षे है और मेरा कोई लक्षे नहीं है बोलिये सद्गुर्देव तो तीसर पानी कौन होता है विक्षित तवस्था का मूर होस्था खिट तवस्था और नमबर तीर विक्षित तवस्था उनका बाहर का रूपक मैंने बताया कि वो रामायन करते हैं पाठ करते हैं कीर्टन करते हैं धोलक पर जल्दी-जल्दी कीर्टन करते हैं तो बाहर से देखने में तीसरे प्रकार की प्राणी इस प्रकार की हुआ करते हैं, किन्तू किन्तू उनका कथम क्या है, वो कहते है क्या कि राम नाम राम नाम राम नाम रख ते रगो और जब लग घट में प्राण कब हो तो दीन दयाल के भलक पढ़ेगे का राम नाम रख ते रहो अरे भाई राम का नाम रख ते रहो रख ते रहो कुछ तो होगा राम नाम रख ते रहो जब लग घट में प्राण कब हो तो दीन दयाल के कभी ना कभी तो सुनेंगे किहाने वोगा प्राणी जो होती हैं किसरे के चारो तरफ क्या होता है, सफेद प्रकाश होता है, है ना, तमोगुनी के पीछे काला होता है, रजोगुनी के पीछे लाल होता है, और सतोगुनी होते हैं, ये लोग, इनका सतोगुन उपर हो जाता है, और रजोगुन और तमोगुन गौन हो जाते हैं, अधिक मात्र किसकी रहती है सतोगुन की और सतोगुन का स्वरूप क्या है सफेद तो उनके चारों तरफ ये लाइट रहती है प्रकाश रहता है किन्तु वो सफेद रंखा होता समझ गए मेरी बात को तो इनको ये तीसरे प्राणी होते हैं अब नंबर चार आए किन्तु ये तीनों प्रवेश नहीं होता योग को ये नहीं जानते और नंबर चार प्राणी जो होते हैं उनका योग में प्रवेश हो जाता है उनको क्या करते हैं वाह एक आंग लेवस्था के प्राणी है इन बच्चों को अध्यान कराते रहते हैं योग दर्शन का तो इसलिए बीच बीच म क्वार्शन एंपटना आ है कुछ भार्षन रच्छेदार भार्षन तो मेरे हमें हमें तो बसक को प्रबजी बच्छों को उनकी विशेव को समझाना है और सिखाना है बताना अच्छा क्रक्ति किरों है तो नमबर चार कौन सा होता है एक आगर अस्था के प्राणी एक आगर अस्था के कौन से होते हैं कौन से होते हैं हाँ एक आगर अस्था के प्राणी कौन से होते हैं उनका मन इस्थिर होने लगता है वो कहते हैं कि क्या मंदिर में जाना पाथ करना ये करना वो करना इनका फलतों मिलता है जिरूर कल मने जखना है का उतनी इशद का प्रमानदे करके क्या कहा इद रशन तुम्हेद यद्यत तब भुक्ता ज्यानी पुनरवेद पस्चात पुन्ये लगते सिद्धेन सह संगतिम क्या रते इसका कि जब पुन्यों का खजाना इकठा हो जाता है दान करके पुन्ये करके भजन करके मंदिरों में जाके परोगतार करके प्रमान के पाठ करके कीर्टन करके क्या होता है? क्या होगा इनके करने से? पुन्यों का खजाना इकठा हो जाएगा हमारा. उसके बाब क्या होगा? पश्चात पुन्ये लबते, सिध्धे लसा संगतिंग, फेर किसी सिध्ध की संगती मिलेगी. सिध्ध किसको कहते हैं? नहीं समझे. सिध्ध कहते हैं करतू म करतू मनिथा करतू सुलथा शकते हैं से सिध्ध है. कर दे कि ये को बिगार दे और बिगडे को फिर से समार दें. है ना बना दे? ये जिसके अंदर टाकत हो, ये पावर हो, उसको क्या कहते हैं? सिध्ध. है? तो जब सिध्ध कम मिलते हैं? ये महत्मा गली गली वाड़ी गुरु तो बहुत मिलते हैं, गली गली में गुरु फिने कोई गुरु दिक्षा लेओ, सौरग जावया नरक को इस कामने ठिका नहीं लिया, लाओ सवारु पहिया, देओ, ऐसे गुरु तो बहुत मिल जाएंगे, किन्तु साधान गुरु लेओ, यह तो मुझे मेरे माराज जी नहीं मिले थी, मैरे जनम हुनी उत्तर प्रदेश में शामली एक कस्वा है, जिला मुदफपरनगर में, और वहां छोटी सी में पढ़ती थी, तो बच्पन से संस्कार उसी तरह के कुछ थे, तो एक गुरु मुझे मिल गए, उन्होंने मुझे कंनल करते हुए, उन्होंने कृष्ण मंत्र दे दिया, उस मंत्र का हमने खुब जाब किया, और जाब करने से क्या वगा? उन्हे बढ़ गया, उसके बाद हमारी गृर्टेव जी इसी प्रकार से योग प्रचार करते हुए हमारी जनम भून्हे में पोहुँचे, हम से अ तो मारा जी के दर्शन किए और दर्शन करते ही मारा जी ने दोनों हाथ से इस प्रकार से अच्छा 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 बस वो मुझे अच्छा कहा और गुर्देव जी की किरपा हो गई और उसके बाद क्या हुआ गुर्देव जी के च जान मिल गए गुर्देल जी मिल गए तो मिलने के बाद क्या हुआ माराजी के चान कम लोगे साथ मैं पूरे भार तुर्ष में भ्रमन करती थी इलावाद में हमारे माराजी का कैम्प अभी भी लगता है पहले भी लगता था तो वहां पर हम लोग थे वहां गंड़ इस्लान करके हम आ रहे थे साम में से मेरे वो गुरू जो पुराने वारे गुरू थे वो मुझे मिल गए मैंने का माराज यहां कैसे मुझे कहने के तुम यहां कैसे मैंने का आओ मेरे साथ मैं उनको पकड़ करके लेगी और माराजी के चांड कमडों में उन गुर्देव को भी डाल दिया हमारे माराजी ने मेरे गुर्देव जी ने प्रिक्षा लेग, सवरग जाओ या नरक को लाओ सवार उपया, ऐसे गुरु थे, किन्तो उनका उद्धार भी हमें मिले, हमने माराजी के चाड़ों में डाल दिया, और माराजी ने उनके उपर भी कृपा कर दी, तो मैं क्या कह रही थी, मेरा अभी प्राय कहने कह ये था, क् क्या, एक आग लवस्था के पार, ये योग मारग, पस्चाद कुन्ये न लवते, सिध्धेल सह संगतिम, किसी सिध्ध गुरु की क्रपा से ही, ये योग मारग मिल सकता है, वैसे आज के युग में तो योग का प्रचार पसार बहुत हो रहा है, किन्तु वो फिजिकली है, क वो रवत पणायम सिखा दिया, नेती दोती कर ली, केवल शरी को स्वस्थ बनाने के लिए, उसको करने लगे, उसका परिणाम क्या है, कि योग शब्द को जानने तो लगे लोग, नहीं तो योग के नाम से ही भी, बहुत से लोग ता, रहे क्या योग पोग, मुझे, मुझे, कह दो, कह दो मत, अच्छा खेर, अभी मुझे जनक जी ने थोड़ी जिर पहले बताया था, जिस समय हम, ये चोथा साल है हमारा यहाँ, शिंदे की छावनी में प्रोग्राम करते हुए, जिस समय मैं पहली बार यहाँ आई, तो यहाँ के लोगों ने, जनक जी ने क होगा कि यहाँ योग का शिवर लगाएंगे, तो यहाँ के लोगों ने का क्या योग होता है, सत्य बात है, जब जानते ही नहीं, अन्नोन है, किसी विशे को नहीं जानते तो उसके लिए हर विक की यह कह देगा, हम भी पहले जब नहीं जानते तो हम भी कहते हैं, तो करो की सुखी विद्या मान की क्योंकि इस तरह का बताने वाला करने वाला नहीं है और हम इस बात को जानते हैं अभी तक गीता रोज पड़ते हैं कि इस बात का बिल्कुल नहीं पता कि योग चीज क्या है योग शुर शुर्द भगवान स्री किष्ण के नाम को संबोधंग द जानते हैं भक्ति मार्ग ज्यान मार्ग किन्तु इस बात का नहीं पताए कि भगवान स्री किष्ण क्या ग्यादी है गीता में स्री किष्ण को मानते हैं किन्तु स्री किष्ण की वानी को नहीं मानते हैं मैं अधिक समय नहीं लूँगी थोड़ी देर और बात करूंगी तु योग किसको कहते हैं चित्वरत्तियों के निरोध को योग कहते हैं हमारे मन के अंदर लहरे उफती रहती है सरल भाषा में बत कि कभी अच्छी आती है कभी बुरी आती है कभी रजोगुन की आती है कभी तमोगुन की आती है कभी सतोगुन की भी आ जाती है कभी अच्छे काम करने लगते हैं कभी बुरे काम करने लगते हैं कभी निंदा करते हैं कभी सुथी करते हैं कभी राद करते हैं कभी द्वेश करते हैं ये ब्रस्तिया उत्थान बतन क्लिश्ट और अक्लिश्ट ब्रस्तियों का उत्थान बतन चलता रहता है कभी अच्छी आगी कभी बुरी आ आज मैंने कितनों से प्यार किया, कितनों को धुक्का दिया, किस तरह की बात की, कितनों को ढगा दिया, तो इस तरह के विचार, जब विर्थिया आती हैं, उनको पकड़ना चाहिए। वो जो ब्रक्तियां आती रहती हैं, उन ब्रक्तियों का समूलो उनमूलर करना हैं, तब हम योगमार्ग में प्रवेश्ट कर पाएंगे, पूरा योग दर्शन एक सुत्रबटी का हुआ है, योग चित्रबटी निरोध है, चित्रबटी नाम नितरान हो गई योग है, ये हमारे मन के अंदर बिलकुल भी चित वरतियां उठे ही नहीं, ने राक की आए, ने देश की आए, ने अच्छी आए, ने बुरी आए, ने शुबो ने शुबो वो निश्कामता की पराकाष्ठा पोंचनी है अभी तो, किन्तु ये योग मार्ग से चलने के बाद ही हम कर प तुम्हारे मेंसे इतने लोग मेरे सामने बैठे हैं, कोई एक विक्ती ऐसा हाथ उठा दो, जो भगवान कृष्ण को ने मानता हूँ, है कोई? कोई ने, किन्तु भगवान कृष्ण की बात भी नहीं मानते हैं, बोल बंदा, बल वियारिना, तुभारी भद तुमसे क्या ल बात भानते हो, शामसंदर प्रणों में बसने वाले हैं, रोम में बसने वाले हैं, किन्तु उनकी बानी को कभी ने गोर से सुचा, और ने सुना, और ने कभी उस तरह का बताने वाला कोई मिला, क्या कहते हैं गीता ने? केते हैं तबस्षिभ्यो अधिको योगी ज्यानि भ्योप्य मतो दिकारा कर्मी देश्च्य अधिको योगी तस्मा कर्माइब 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 कर्माइ